एक्ट्रेस एंकर मिनी माथुर लंबे समय तक Indian Idol से जुड़ी रही। उन्होंने छह सालों तक इस शो को होस्ट किया, लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि मिनी ने इस शो को होस्ट करना बंद कर दिया? इस पर अब मिनी ने ही चौंका देने वाला खुलासा किया है। मिनी का कहना है कि वो छह साल के बाद इस शो को कंटिन्यू इसलिए नहीं करना चाहती है क्योंकि ये शो स्क्रिप्टेड है, यानी कि शो में जो दिखाया जाता है कि ये शो reality show है, वो रियलिटी नहीं बल्कि सब कुछ स्क्रिप्टेड होता है। ये पहली बार नहीं है जब Indian Idol शो पर इस तरह के गंभीर आरोप लगे हो। कई लोग ये खुलासा कर चुके हैं कि शो में उन्हीं लोगों को लिया जाता है जिनकी बैक स्टोरी बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो, गरीब परिवार से आते हो, बहुत दुख देखे हो, लाइफ में कोई ट्रेजेडी हो, उन्हीं लोगों को आगे लाया जाता है और शो में प्रमोट किया जाता है। मिनी माथुर ने कहा कि पहले कंटेस्टेंट्स के टैलेंट को देखा जाता था, लेकिन अब शो में ज़बरदस्ती के मोमेंट्स क्रिएट किए जाते हैं, कंटेस्टेंट्स नहीं। मिनी माथुर ने कहा कि वो पहले कंटेस्टेंट से इतनी ज़्यादा कनेक्टेड थी कि उन्हें अपने घर पर डिनर के लिए बुलाती थी, लेकिन बाद में जब मिनी माथुर को पता चला कि ये जो शो है ये सिंगर नहीं बना रहा है बल्कि ये शो तो बस पैसा बना रहा है, तब उन्होंने इस शो को छोड़ दिया। मिनी माथुर ने यह भी बताया कि जब कंटेस्टेंट्स के माँ बाप आते हैं तो कैसे देखकर उन्हें हैरान होने की एक्टिंग करते हैं, ये सब भी क्रिएट किया जाता है और जितने भी मोमेंट्स होते हैं वो सब क्रिएटेड होते हैं, रियलिटी कुछ है नहीं, इसीलिए मैंने अपने आप को इस शो से दूर कर दिया। तो बहुत बड़ा खुलासा हुआ है Indian Idol शो को लेकर, शो में रियलिटी जैसी कोई बात नहीं रही है, मिनी माथुर का ऐसा कहना है।